Hallo friends, नमस्कार। आप लोगों का हार्दिक स्वागत है Reena Happy Kitchen में। तो आज मेरे किचन में बनने जा रहा है ब्रेड से बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता, जो कि घर के कुछ सामग्री से ही मिल कर के हम मिला करके हम बनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी रेसिपी को। तो सबसे पहले हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो देखिए, मैंने पैन में पैन गर्म होने के लिए रख दिया था, उसमें सरसों का तेल मैंने डाला है और मैंने थोड़ा आधा चम्मच सरसों डाला है और आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ जीरा इसमें। और हमारा ये भुन गया है तो मैं डाल रही हूँ इसमें हरा मिर्च कटा हुआ। तो मैं अब आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा मैं मटर डाल रही हूँ इसमें, हरा मटर। तो अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड कर रही हूँ। तो हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर और गरम मसाला पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। तो इन सबको हम थोड़ा सा भून लेंगे। अब मैं दो तीन आलू मैंने बॉईल करके रखा था, तो इस तरह से मैं तोड़ तोड़ के इसमें डाल दूँगी। अब हम इसको भी अच्छी तरह के थोड़ा भून लेंगे, आलू को भी। इस तरह से हम मैश करते हुए आलू को भून लेंगे इसको। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ चाट मटा मसाला पाउडर और थोड़ा सा मैं इसको मिक्स कर देती हूँ और गैस को ऑफ कर दी हूँ मैं। अब हम इस मिक्सचर को ठंडा होने के लिए रख देंगे। थोड़ा देर ठंडा हो जाएगा, उसके बाद हम इसे बनाएँगे। तो ये देखिए, मैंने ब्रेड लिया है और ब्रेड को इस तरह से किनारे किनारे मैंने कट कर लिया है और इस तरह से मैंने मैं ब्रेड को लेकर के और इस तरह बेल दूँगी इसको थोड़ा सा दबा करके। ये देखिए, तो ये देखिए इस तरह से हम बेल करके अब इसमें हम अपनी जो आलू की स्टफिंग बनाए हैं इसको मैं रख दूंगी इसमें। अच्छे से सब तरफ दबा देंगे हम इसको और इस तरह से मैं फोल्ड कर दूंगी इसको। और ये देखिए मैं यहाँ पे मैदा का घोल बना करके रखी हूँ और इसको मैं इस तरह से किनारे किनारे इस तरह लगा दूंगी मैं इसको। और इस तरह हम चिपकाते हुए चले जाएंगे इसको। ये देखिए दबाते हुए इसको अच्छे तरीके से चिपका देंगे ताकि ये खुले ना। तो ये देखिए इस तरह से हम बना करके रख लेंगे सारे को। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने सारे ब्रेड को इस तरह से बना करके मैंने रख लिया है। और ये मैं ये मैदा का जो घोल है इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके थोड़ा पतला कर दी हूँ, थोड़ा वो गाढ़ा था, और इसमें हम डिप करके तल लेंगे। तो ये देखिए मैंने तलने के लिए तेल गरम होने के लिए रिफाइंड ऑयल रखा था और मैंने मैदा में इसको डिप करके मैं इस तरह से इसमें कढ़ाई में तलने के लिए डाल दी हूँ। अब मीडियम फ्लेम पे हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे उलट पुलट के। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। और ये देखिए हमने सबको बना करके रख लिया है और बहुत ही स्वादिष्ट बना है। तो आप भी इसी तरह से बनाइए और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ एंजॉय करिए। Okay, bye bye.